वीगाट पेबल शाइन टेन लिटर्स को इस इलेक्टरिक घजर के बार में बात करेंगे इस वीडियो में आपको बताएंगे कि यह जो घीजर वो कितना इलेक्टरिक कांजूम करता है कितना बिजली बिल आया अगर आप इस घीजर को यूज करते हैं तो साते में यह जो सब्सक्राइब आपको सारी चीजर पता चलने वाली है और अगर आपको इस घीजर को खरीदना है तो खरीदने का ओरिजिनल वेस्ट बाय लिंक इस वीडियो के टेस्क्राइब में मिल जागा तो वहां से क्लिक करके आप इस घीजर को भाई भी कर पाएंगे तो चलिए वी सर्च कर सकते को बढत एक बढ़े वीडिया पर foreign को पर no devices भी जाएगा योजर है एक प्राकार का स्टोरी तो इसमें आप पानी गरम करने के बाद लाइट को आफ करके घीजर में पानी गरम स्टोर करके रख सकते हैं और इसके बाद आप इसको डेफिनेटली उसकर सकते हैं 24 घंटे तक इस घीजर में पानी गरम रहता है और यह जो घीजर है इसकी बिल्डो कॉलिटी काफी ज़दा बढ़िया है सबसे पहले चलिए हम इसके वारेंटी के बारे में आपको बताते हैं इस घीजर में आपको 7 साल की वारेंटी देखने को मिलती है फस्ट अफ आफ और यहां पे जो वारेंटी है 7 years की वो है इसके inner layer पे inner tank पे और 4 साल की वारेंटी इसके heating element पे जिससे पानी गरम होता है और 2 साल की वारेंटी पूरे के पूरे गीजर पे है जो कि one of the best गीजर बनाता है इसको और यह जो गीजर है वो 35 degree Celsius से लेकर के 75 degree Celsius तक पानी को गरम करता है तो इतने range में पानी जो हो गरम हो जाता है और 2000 वार्ट की विजली है यानि कि नॉर्मली जो 230 वोल्ट का जो current आता है उस पे जनरल यह जो गीजर है वो पानी घरम होने में लगभग 10 से 12 मिनट का समय लगाता है तो इतने देर में घरम पानी हो जाएगा उसके आप इसको यूज कर पाएंगे और घीजर से रिलेटेट कोई सवाल होगा तो आप कमेंट्स करके मुझे से पूछ लिएगा आपको इसली रिप्लाई मिल जागा और आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में एक बार वहां पर देख सकते हैं आपको घीजर लेने में अगर हल्प चाहिए होगी तो मैं आपकी मदद कर दूँगा चलिए मिलते अपसे अगली वीडियो इस वीडियो का लाइक कर दीजेगा और इस घीजर को अगर आपको ले